Jhanak ने सिखाया अनिरुद्ध के पिता को सबक। Jhanak ने सबके सामने कहा कि वो है अनिरुद्ध की पत्नी। स्टार प्लस का शो झनक के आने वाले एपिसोड में हम सभी देखेंगे कि झनक और अनिरुद्ध के घर वालों के बीच में बहस होगी। अनिरुद्ध के घर वाले तो झनक को पागल तक कह देते हैं। वो लोग कहते हैं कि झनक की दिमागी हालत ठीक नहीं है, लेकिन आज झनक किसी की नहीं सुनने वाली है। झनक का रौद्र रूप देखने को मिलने वाला है। वो घर की औरतों को तो वैसे भी सबक सिखा देती थी, लेकिन आज जब अनिरुद्ध के पिता यानी कि शुभ झनक को अंदर जाने से रोकते हैं तो यहाँ पर झनक उसे भी चुप करा देती है। झनक कहती है कि आज तक मैं सिर्फ इसीलिए चुप थी क्योंकि आप मेरे पति के पिता है, लेकिन आप वो इज्जत देने के भी लायक नहीं है। आप लालची और धोखेबाज हैं। झनक ने सबसे कहा कि वो कभी वापस नहीं आती, लेकिन उसके एब्सेंस में घर वालों ने अनिरुद्ध का ख्याल नहीं रखा, इसीलिए उसे वापस आना पड़ा। और झनक यहाँ पर सबके सामने कहती है कि वो अपने तन मन और धन से अनिरुद्ध को अपना पति मान चुकी है और अब इस सच को कोई नहीं बदल सकता है। आपका क्या कुछ कहना है इस पूरी अपडेट को लेकर? आप अपना ओपिनियन हमें कमेंट के जरिए ज़रूर बताइए और साथ ही टेलीविज़न से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।